Relation Relations का Definition हमें बतलाता है A relation R from set A to B is a subset of Cartesian product A and B इसका मतलब हुआ जब relation defined हो Set A से Set B पे तब relation क्या होता है तो subset होता है Cartesian product of A and B Symbol में हम उसे दिखला सकते है Relation is the subset of Cartesian product A and B यह सिम्बोल होता है subset का तो हम यहाँ पे लिखके रखे अब relation का हम लोग definition देखते हैं दूसरे form में तो लिखते है relation R in set A in set A कहने का मतलब होता है from set A to A is a subset of Cartesian product A and A Symbol में हम लोगों ने लिखा relation is the subset of Cartesian product A and A अब हम लोग एक question देखते है relation का तो हम लोगों ने यहाँ पे मान के रखा है if A is equal to 2, 4, 3 A X set है जिसके पास element 2, 4 और 3 है दूसरा set B मान के रखा है जिसके पास element C और T है then find a relation R1 in set A और दूसरा बोल रहा है a relation R2 from set A to B जब set A और set B दिया गया है तो हमें दो relations find करना है पहला बोल रहा है R1 find कीजिए किस पे एक set A पे दूसरा बोल रहा है R2 relation find कीजिए from set A to B पे तो हम लोग पहले questions का solution करते है तो यह relation जानते है R1 हमको एक relation चाहिए in set A में इसका मतलब यह R1 जोगा subset होगा किसका तो cardigan product of A and A का तो हम लोग पहले find out करते है cardigan product of A and A तो cardigan product of A and A find करने के लिए हम लोगों ने यहाँ पे क्या क्या तो set A का element लिख दिया set A का element एक एक करके हम लोग cardigan product find out कर लिए इस 2 को पहले select किए और इन लोग के साथ एक एक करके order pair बनाए फिर 4 लिए फिर 4 को इस set के सब परतेक element के साथ order pair बनाए फिर 3 लिए और 3 का परतेक का order pair बनाए अब हमको क्या करना है तो एक relation find करना है वो relation कोई भी हो क्योंकि यहां पे हमें कोई conditions नहीं दिया हुआ है तो हम लोग जानते है relation जो ह किसी भी elements को लेके एक set बना देंगे और जो set बनेगा वो क्या का लाएगा subset का लाएगा cardigan product of a and a का और यह जब subset का लाएगा तो इसका मतलब यह क्या का लाएगा relation का लाएगा तो हम लोगों ने मान लिया r1 r1 के पास हमने क्या क्या तो cardigan product of a and a का एक element ले लिया order pair 2,2 तो क्या हो गया यह जो है subset हो गया cardigan product of a and a का और इसे subset काने का मतलब यहाँ पर clear हो जाता है कि यह r1 क्या होगा relation होगा किसका तो in set a का similar way से हम दुसरा relation भी इसमें define कर सकते हैं दो element ले लिया हम लोग cardigan product a and a का एक element 2,2 ले लिये दुसरा element 3,2 ले लिये अब यह भी क्या होगया subset हो गया cardigan product of a and a का जिसका रहनों से यह क्या बन गया relation बन गया किसमें in set a में फिर हम एक relation define करना चाहते हैं r1 जिसके पास element हमने रख दिया order pair 6,3 तो हम लोगों ने पाया कि यह order pair 6,3 क्या a cross a का element है तो यह a cross a का element नहीं है जिसका रहनों से यह a cross a का element नहीं होगा तो यह subset बनेगा नहीं और subset नहीं बनेगा तो यह relation का लाएगा ही नहीं a cross a का तो यह हमने सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए लिखा था इसका हमें answer में जरूरत नहीं है अब similar वैसे अब इस questions 2 को आप लोग बना सकते हैं इसमें क्या किजिए आप लोग cartagen product a and b निकालिए और cartagen product a and b निकालने के बाद उन जो set बनेगा उस set का कुछ elements को लेते हुए एक नया set बना दीजिए वो नया set subset कालाएगा cartagen product of a and a का और जो subset कालाएगा वैसे ही वो क्या काला जागा relation from set a to set b